Welcome to advance Java. आज के टॉपिक में हम JDBC के बारे में पढ़ते हैं। JDBC means Java database connectivity. जब भी हमें जावा प्रोग्राम की डेटाबेस से कनेक्टिविटी करवानी होती है तब हम वहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, JDBC. चलिए हम यहाँ पर JDBC के बारे में कुछ पॉइंट्स जानते हैं। First is JDBC means Java database connectivity, जो कि हम पहले भी जान चुके हैं। जब भी हमें जावा में डाटाबेस से कनेक्टिविटी करनी होती है तो हम क्या यूज़ करते हैं, JDBC. Next point is it is a specification from the Java that provide standard for Java application to communicate with different databases. It is a specification from data. ये क्या है, जावा की एक स्पेसिफिकेशन है जो एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करती है जावा एप्लीकेशन को, जिसकी हेल्प से जावा एप्लीकेशन काफ़ी सारे डाटाबेस से कनेक्टिविटी कर सकती है और कम्युनिकेट कर सकती है। मीन्स जब भी हम जावा में जावा से कुछ डाटाबेस से कनेक्टिविटी करना चाहते हैं तो वहाँ पर हमें JDBC की हेल्प लेनी पड़ती है, जावा डाटाबेस कनेक्टिविटी। यहाँ पर आप देखेंगे हमने एक डायग्राम क्रिएट की है, डायग्राम ऑफ JDBC। यहाँ पर हम वर्किंग देखेंगे JDBC की। JDBC में जो सारा प्रोग्राम है, जो जावा प्रोग्राम है, वो किसके थ्रू जाता है डाटाबेस में, JDBC APIs के थ्रू। आप देखेंगे यहाँ पर हमने फर्स्ट ऑफ ऑल लिया है जावा प्रोग्राम्स, कि जो भी जावा प्रोग्राम्स है फर्स्ट ऑफ ऑल वो किस में जाएंगे, JDBC APIs में। APIs के बारे में हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट, जे जो भी APIs हैं वो सभी कहाँ पर जाएंगे, डाटाबेस में, जहाँ पर हमारा जो सारा डाटा है वो स्टोर होता है, डाटा सोर्स, जो डाटा सोर्स में जाएंगे। इस तरह से JDBC work करता है। जो जावा प्रोग्राम्स हैं उनके काफ़ी सारे सोर्स हो सकते हैं। इन सोर्स को हम बोल सकते हैं APIs। APIs को हम एज ए सोर्स भी कह सकते हैं। यहाँ पर हम एग्जांपल क्रिएट कर सकते हैं, जैसे वाटर की हम एग्जांपल ले सकते हैं। वाटर के कितने सारे हमारे पास सोर्सेज हैं, मीडियम्स हैं, जैसे रेन, रिवर, इस तरह से काफ़ी सारे जो हमारे पास मीडियम्स हैं वाटर के, उनकी हेल्प से हम वाटर गेट कर सकते हैं। इसी तरह से जो जावा प्रोग्राम्स हैं उन्हें काफ़ी सोर्सेज के थ्रू हम अपने डाटाबेस में डाल सकते हैं, वहाँ से रिसीव कर सकते हैं। इन सोर्सेज को हम क्या कहते हैं, JDBC APIs। तो यहाँ पर हम जावा प्रोग्राम क्या करेंगे, जावा प्रोग्राम डालेंगे, किसके थ्रू वो जाएंगे डाटाबेस में, JDBC APIs के थ्रू। Then हमारी इस तरह से जावा की कनेक्टिविटी हो जाएगी डाटाबेस से। तो इस तरह से आज के टॉपिक में हमने जाना कि हम JDBC को क्यों और कैसे यूज़ करते हैं। आने वाले टॉपिक में हम ये देखेंगे कि JDBC को क्यों लॉन्च किया गया। Thank you.